बड़ी कबर अब आपको सुगदेव सिंग अत्यकान से जुड़ी बता दे जहां सुगदेव सिंग गोगा मेडी का पोस्मॉटम हो चुका है देर रात उनका पोस्मॉटम हुआ आज सुगदेव सिंग गोगा मेडी का अंतिम संस्कार किया जाएगा सबसे पहले सुभा साथ बजे उन्हें राजपूत सभाग्रे में रखा जाएगा वहां उनका अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थे शरीर रखा जाएगा क्योंकि राजपूत समाज में बहुत नाराजगी है उनका ये कहना है कि सुगदेव सिंग गोगा बेड़ी बार-बार कहते रहे कि मुझे खत्रा है मुझे आप सुरक्षा दीजे नहीं किया गया पंजाब की मुहाली स्टेट स्पेशल यूनिट बार-बार कहती रही खत लिख रही है कि आप लोगों को इनको सुरक्षम हो या कराई चाहिए लेकिन नहीं किया क्या तो सुकदेव सिंग हत्या कान से जुड़ी ये बड़ी ख़बर आप देख रहे हैं और बड़ा अपडेट हमारे साथ हमारे दो सहीयों की जुड़ रहे हैं हमारे साथ भवानी जुड़ रहे हैं और साथ इसाथ दीपक सबसे पहले में बवानी करू करूंगी प्यूकि भवानी वहां मौजूद है जहां पार्थिव शरी रखा जाएगा सुकदेव सिंग का पारास्ता तो कि जब यहां पर पहुंचेंगे तो बड़ी संख्या में लोग जुटेंगे अब अभी में राजफूर सभावन हो जहां पर उनका पार्थिव शरी लाया जाएगा और सभावन के बाद लगबग खड़ें उनके इंतजार में पार्थिव शरी के अभी वहां अब हैं जो जाएक्रारा से सवाइमान सिंग स्पताल से शब लेकर यहां पर पहुंचने वाले फिर उसके बाद में गोगा मेडी लेजा जये जाएंगा यहां से हन्मान गिरके कितनी देर में आने वाले है लग भी आते गंधा है फिलाल में उसके यहां से निकलने में प्रवार अस्वासन दिया और लॉलीपॉप दे निखाल दिया फिर दे दिया मैं जानता हूं इस बात को लेकर हमारे समाज के बड़े-बड़े लोग थे उनकी बात ने सकते जैसा उन लोगों किया समय पताएगा और देखते हैं जो होगा वो सामने आएगा और उसकी उम्मी सब्सक्राइब तक पार दो तक पहुंचने का टाइम नहीं मुख्यमंत्रे अशोग घरल और दीजिपी का विनाम महिए उनको और कियो आरोपी तक ऑटार के अधार के उपर मतलब जूसी शाब इसाब से डीजी पी ने बारा मेने पहले में 23 जनवरी 23 फरवरी को यह जाह सोंपी गई थी पंजाब कि दीजी पी ने जो लेटर दिया था उस संका की एसाब से हमने यह मुख्य मंत्री और डीजी के उपर संका दायर के इसाब से आफायर की गई तो तो जो वो खत्री की बात की गई जिसमें आफायर में का गया ता कि इनको यह गैंग है विदेश में बेटे कुछ आतंग को से करीब दिन के लिए दो साल भी रही है और रही है और लीटर लिखा था नो ने जू लेपी को भी लिखा तो फिर भी सुरुक्षा नहीं शुरक्षा दो दिन के लिए दी गई थी दो दिन के बाद अटाया दी गई थी अमने जब जब लेटर दिया डीजीपको भी दिया है कमिन्ठर को भी दिया मुख्यमंत्री को आवास के उपर भी जा के देख आई एक बात और सामने आई कि इनको पहले दो दिन पहले इनकी हत्या करना चाहते थे तीन तारीकों जूम कार पहले ही किराये पे ले ली थी दिखो ये सोती संजी गर्मी की बारीकों जूदे लोगों में नाराज़गी भी है सवाल भी है कॉंग्रेस सरकार की मुख्यमंत्री से कि जब अल्टिमेटम मिल रहा है तो आप कारवाई क्यों नहीं कर रहे हैं बेराल मैं लोटूंगे आपके पास में हमारे साथ हमारे सयोगी दीपक भी जुड़े हुए उस अस्पताल के बाहर से जहां पर पोस्टमाटम हुआ लेकिन अब हम आपको संचिप्त में बता देते हैं कि ये पूरा मामला कैसे कहां से शुरू हुआ और अब तक इस पूरे इसको पूरे राजस्थान में दिन भर प्रदर्शन किया गया नराजगी थी लोगों में कि कहां है सरकार जो इतना बड़ा हत्याकार लो गया जांच के लिए SIT गठेत हुई FIR में अशोग गहलोत और DGP का नाम सामने आया अशोग गहलोत का नाम सामने आना एक बहुत समाने जानकारी हुई है रोहतरा ठोड से जुड़ी जानकारी वहां पर यखटा करने की कोशिश की गया लेकिन परिवार वाले के रहे हैं हमें कुछ नई यहां हमारे SBR मालूम देपकades जुड़ रहेए इंस असपिताल के बार से जहां पर पोस्तुम किया गया उनका रुक प्रशासन से बाच्चीत के बाद हल नेकला था कि शाव का पोस्मॉटम बहुत जरूरी है को कि 24 घंटे से ज्यादा का समय हो गया था जिसके बाद सौय मांसिंग में देरा शाव को लाए गया पोस्मॉटम किया गया डॉक्रों का एक पैनल बनाया गया था जिसने पूरे फ़ गोलिया जो मारे गई थी उसके पोस्मॉटम रिपोर्ट के एसाफ से ही उसमें आकला बताया जाएगा इसके बाद ही होगी ने कि महीं दूस्तर बगर बात करें तो अभी तक का हमलावर जो है फरार है और पुलिसकी कई टीम है देराथ भी कई जगर पर दविश डाल नहीं लेकिन अभी तक उनके हाथ खाले और यही गुस्ता लोगों को पी प्यारा मांगों में से एक ये भी बात है कि बादतर घंटे का समय दिया गया है बात बदा सवाल है क्योंकि सिद्धू मुसे वाला से जुड़े हुए भी यही लोग है और अभी तक भी लोग बाहर पहु देखिए जो समझोता हुआ उसमें सबसे बड़ी सड़ती यही थी कि आरोपियों को ग्रपतार करेंगे उस टाइम लाइन के अंदर वो बहतर गंटे की टाइम लाइन दी गई है बहतर गंटे में से आप अंदाजा लगाईए कि तकरिवन बारा गंटे निकल चुके हैं तो पकड़ लेगी यकीन है बहतर गंटे नहीं पुलिस के पास है मुझलिम पुलिस के पास है पुलिस के पास है पुलिस के पास है यह कर गंटे का तो पबलिक के हिसाब से महुल देख के उसने टाइम डेडलाइन दी हुई है मुझलिम पकड़े गई है पकड़े गए तो फिर गुशा थे प्रइस्वे घुसे कॉशाच को अनुमान है कि पुलिस के पास उसी टाइम गृधारियां हो गई गई अट्यां के छ गंटे बाद उनके पास पुलिस हमारा विश्वास ही है कि कौन फ़िट्वास ऑगफटे पढ़े गई तो ऐसी कोई वज़े आपको नजर आती है जिसकी वज़े अभी उसके बारे में कुछ सोची नहीं सकते हैं ना कुछ समझ सकते हैं ऐसी क्या मुझबूरियें हैं उनकी आप नजर बनाया रखिए साथ बज़े का समय निधारत किया गया जब सुगदेव सिंग का जुश्व है और राजपूत सभा लाया जाएगा अंतिम दर्श्वन के लिए